Education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आप सबको पता चल ही गया होगा कि एन टी ए ने नीट की ऑफिशियल answer key जारी कर दी है और ऑफिशियल answer key को चैलेंज के लिए डेट भी निश्चित कर दी है। ओ एम आर को भी आप चैलेंज कर सकते हैं और answer key को भी चैलेंज कर सकते हैं। अभी आपका स्कोर कैसे चेक करना है इसके बारे में इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट को अभी तक ये पता नहीं है कि कैसे अपना स्कोर चेक करें ऑफिशियल answer key से, क्योंकि ये कोड वाइज answer key अपने लॉगिन में डाली गई है। तो लॉगिन से आपको अपने ओ एम आर कैसे चेक करना है, ओ एम आर के अकॉर्डिंग answer key कैसे चेक करनी है, कैसे एन टी ए ने कौन सा response आपकी ओ एम आर सीट से उठाया है, ओ एम आर चैलेंज कैसे करनी है। तो सबसे पहले तो आपको मैं एक बेसिक चीज बताऊं जो काफी सारे स्टूडेंट को मालूम होगी या जिनको मालूम नहीं है तो मालूम चल जाएगा कि answer key चैलेंज और ओ एम आर चैलेंज है क्या। आखिर एन टी ए का answer key चैलेंज क्या है और ओ एम आर चैलेंज क्या है। तो सबसे पहले तो बात करें कि answer key क्या चैलेंज है। तो answer key एन टी ए ने जो ऑफिशियल answer key डाली है उसमें से अगर किसी स्टूडेंट या टीचर को ऐसा लगता है कि ये आंसर एन टी ए ने गलत दिया है, इसका ये आंसर हो सकता है, तो उस क्वेश्चन को आप चैलेंज कर सकते हैं और उसका रीजन दे सकते हैं कि इस कारण से इसका आंसर ये हो सकता है। तो एन टी ए की एक्सपर्ट टीम द्वारा उसको फिर से रीचेक किया जाता है और फिर एन टी ए को लगता है कि हाँ हमने गलत आंसर दिया था, उसको वो सही फाइनल answer key चेक करके फाइनल answer key डालता है। तो ये तो हो गई answer key चैलेंज की बात। इसके बाद ओ एम आर चैलेंज क्या है। तो आपने जो ओ एम आर सीट फिल की है उसमें जो फोर ऑप्शन है उसमें से कोई राउंड टिक किया है आपने और वो एन टी ए ने उसका response दूसरा आ, मान लिया है। मान लो आपने किसी क्वेश्चन का क्वेश्चन फोर का थर्ड ऑप्शन टिक किया है, लेकिन एन टी ए ने उसका second ऑप्शन मान लिया है, तो उसको आप चैलेंज कर सकते हैं। हालांकि ये मशीन द्वारा रीडिंग होती है, ये इसमें कोई ऐसी गड़बड़ियां नहीं होती, लेकिन कहीं कहीं ऐसा होता है कि आपने थोड़ा सा राउंड किया, एन टी ए ने उसको कैप्चर नहीं किया, तो उसको आप चैलेंज कर सकते हैं। या आपने काफी ज्यादा बड़ा राउंड कर दिया, एन टी ए ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, तो उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो ओ एम आर चैलेंज उस कंडीशन में हम कर सकते हैं। तो मैं समझता हूं कि आप answer key चैलेंज और ओ एम आर चैलेंज के बारे में तो समझ गए होंगे। अब आपको चेक कैसे करना है, अपना स्कोर कैसे चेक करना है, ओ एम आर चैलेंज कैसे करना है और answer key चैलेंज कैसे करना है, प्रैक्टिकल के साथ में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको NEET dot N T A online dot in की वेबसाइट पर विजिट करना है। यहां पर एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डाल करके लॉगिन करना है। तो जैसे ही आप लॉगिन कर देंगे, जैसे ही आप लॉगिन करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ आपका नाम होगा, एप्लीकेशन नंबर होगा, यहाँ साइड में answer key चैलेंज का ऑप्शन होगा लेफ्ट साइड में, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहां पर देखो आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। व्यू ओ एम आर, यहां आपने जो ओ एम आर भरी थी स्कैन करके आपकी ओ एम आर यहां डाली गई है, जो आपकी ओ एम आर थी आपने ओ एम आर फिल की है वो डाली गई है। तो व्यू ओ एम आर पर क्लिक करके आप अपने ओ एम आर चेक कर सकते हैं कि क्या मेरी ओ एम आर है ये। आपने जो रोल नंबर फिल किए हैं, नेम फिल किया है, फादर नेम फिल किया है, मदर नेम फिल किया है, ये आप ही की ओ एम आर होनी चाहिए, क्योंकि आपके लॉगिन से ही आप अपना अकाउंट लॉग इन कर रहे हैं तो आप इसका प्रिंट ले लें, नहीं तो आप इसको सेव करके रख लें, क्योंकि ये तीन दिन बाद में हटा दी जाएगी, ये ओएमआर आपको मिलेगी नहीं, तो इसका आप प्रिंट ले लें या इसको आप संभाल के रख लें। दूसरी बात, चैलेंज answer key का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आप answer key चैलेंज कर सकते हैं। ये आपकी answer key भी है, आपके क्वेश्चन का जो कोड है उसकी answer key भी है। यहाँ मैं आगे बताऊंगा कि कैसे आपने चेक करना है, कैसे चैलेंज करना है। ये आपकी चैलेंज ओएमआर सीट है, एन टी ए ने कौन सा response रिकॉर्ड किया है आपका वो इसमें दिखाया गया है, तो आपने इसको tally करना है। अब वो tally कैसे करना है, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपकी ओएमआर कैसे दिखाई देगी। इस प्रकार से आपकी ओएमआर दिखाई देगी। यहां मैंने हाइड कर रखा है, किसी स्टूडेंट का ओएमआर यहां दिखाना अच्छी बात नहीं है, इसलिए मैंने इसको पूरा हाइड कर दिया। यहां आपकी पूरी ओएमआर दिखाई देगी। आप एक बार अपने ओएमआर को चेक कर लें, फादर नेम, मदर नेम, आपका जो आपने भरा था सारा सब कुछ सेम है, तो ये आपकी ओएमआर यहाँ शो होगी। अब आपने चैलेंज कैसे सॉरी tally कैसे करना है अपना स्कोर, तो देखो आपको चैलेंज answer key पर क्लिक करना है और इसके बाद इसको मिनिमाइज करके चैलेंज ओएमआर सीट पर क्लिक करना है, तो आप अपना स्कोर tally कर सकेंगे। अब चैलेंज answer key पर क्लिक करेंगे तो ये आपकी आंसर सीट आ गई। क्यू नंबर सिक्स कोड है पेपर का, उसकी क्यू सिक्स की ये answer key है। करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, टू है, फोर है, थ्री है, वन है, थ्री, यानी ये क्यू सिक्स की answer key है और ये क्यू सिक्स आपका ही कोड है। तो answer key आपके पास में यहां मिल गई। आप इसका प्रिंट ले लें, इसको सेव कर लें या पेपर पर लिख लें आप। तो ये आपकी answer key आ गई आपके कोड की। अब आपका ओएमआर से एन टी ए ने कौन सा response रिकॉर्ड किया है, वो response रिकॉर्ड के लिए आप यहाँ चैलेंज ओएमआर पर क्लिक करेंगे, तो चैलेंज ओएमआर पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ record response as per O M R sheet, आपके ओएमआर सीट से एन टी ए ने क्या response उठाया है वो यहाँ आएगा। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन का दो नंबर उठाया है, दूसरे क्वेश्चन का चार नंबर response ऑप्शन उठाया है, तीसरे का तीसरा ऑप्शन उठाया है, तो इस प्रकार से आपके ये response उठाए हैं। तो आप इन दोनों को tally कर लें। मतलब फिर से बता देता हूं, जैसे कि करेक्ट आंसर पहला का दो नंबर है और आपने दो नंबर ही किया है, तो आपको यहां फोर मार्क्स मिल जाएंगे, यहां फोर मार्क्स मिल जाएंगे। आपका यहां अगर तीन होता, आपने तीन दिया होता और इसका जो करेक्ट आंसर है दो है, तो आपका एक नंबर यहां माइनस चला जाता। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं अपने ओएमआर के response से answer key को, कितना स्कोर आया एक्यूरेट, ऐसे देख लें। एक तरीका तो ये है, नहीं दूसरा तरीका ये है जो आपकी ओएमआर सीट है, ये ओएमआर सीट में आपने कौन सा response भरा है उसके अकॉर्डिंग आपकी answer key ये है, इस answer key के अकॉर्डिंग आप चेक कर लें। तो एक बात तो आपको क्लियर हो गई होगी कि जो आपका स्कोर है वो आप चेक कैसे करें, चेक कैसे करना है आपका स्कोर, ये बात क्लियर हो गई होगी। अब मैं आपको बताऊं कि आपको आंसर कैसे चैलेंज करना है। तो आंसर चैलेंज करने के लिए आप चैलेंज answer key पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही चैलेंज answer key पर क्लिक करेंगे, चैलेंज answer key पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपकी answer key आ गई इस कोड की। अब इसमें फर्स्ट का एन टी ए ने टू माना है, second का फोर माना है, थर्ड का थ्री आंसर माना है, लेकिन आपको ऐसा लग नहीं रहा है कि ये किसी क्वेश्चन का गलत है। जैसे मान लो फोर नंबर का एन टी ए ने एक माना है, लेकिन आप मान रहे हैं यहाँ दो हो सकता है इसका ऑप्शन, तो आप दो पर टिक कर दें इसको। मान लो पांच नंबर क्वेश्चन का एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं मैं यहां पर आपको, एन टी ए ने पांच नंबर क्वेश्चन का तीन माना, लेकिन आप मान रहे हैं इसका एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तो दोनों पर टिक कर दें आप। तो ये हो गया आपका चैलेंज, यानी कि इसको आप चैलेंज कर रहे हैं कि इस क्वेश्चन का ये आंसर हो सकता है। तो आप कितने भी क्वेश्चन चैलेंज कर सकते हैं। एक क्वेश्चन का दो सौ रुपए लगेगा आपको, टू हंड्रेड रुपीज लगेगा। अगर आप पांच क्वेश्चन चेंज कर दें तो वन थाउजेंड आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा। एन टी ए की जो टीम है उसको रिव्यू करेगी, अगर सही रहा तो ठीक है, ये पैसा है वो नॉन रिफंडेबल है। तो इस प्रकार से आप answer key को चैलेंज कर सकते हैं। लास्ट में आप क्या करेंगे, लास्ट में आप यहां एक फाइल अपलोड कर देंगे, उस फाइल के अंदर अपना जस्टिफिकेशन दे देंगे कि इस आंसर, इस क्वेश्चन का ये आंसर इस वजह से होना चाहिए। तो ये फाइल आप अपलोड कर देंगे, कैप्चा डाल के सबमिट एंड रिव्यू क्लेम पर क्लिक करेंगे, वहां जो जो क्वेश्चन आपने क्लेम किए हैं उनकी एक लिस्ट दिखा देगा और उसके बाद में जितने भी आपके क्वेश्चन हैं पर क्वेश्चन टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके आपको पेमेंट डिपॉजिट करना होगा, जैसे हम fees डिपॉजिट करते हैं। तो इस प्रकार से आपकी answer key चैलेंज हो जाएगी। इसको आप view challenge on answer key पर देख भी सकते हैं कि आपने कौन कौन सा क्वेश्चन चैलेंज किया है, वो सारा आपको यहां पर दिखा देगा। तो ये तो हो गई answer key चैलेंज की बात। आपको ऐसे लगता है कि इस क्वेश्चन का एन टी ए ने आंसर गलत दिया है तो आप चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि हर एक स्टूडेंट का, हर एक टीचर का अलग अलग व्यू होता है। हर क्वेश्चन का आ, मतलब अब की बार तो इतना ज्यादा क्वेश्चन में आंसर में फेरबदल नहीं है, लेकिन कभी कभी डाउट हो जाता है। जैसे कि अब की बार भी एक क्वेश्चन में है, वो जो ऑप्शन वाला क्वेश्चन है उसमें है एक में, तो वन और फोर उसके हो सकते हैं, तो आप उसमें देख सकते हैं। जैसे भी आपको डाउट लगता है तो आप answer key चैलेंज कर सकते हैं, वो अपना अपना व्यू है। अब बात करें ओ एम आर कैसे चैलेंज करना है, तो ओ एम आर आपको उस कंडीशन में चैलेंज करना है जैसे मान लो आपने किसी का राउंड थोड़ा सा काट दिया और एन टी ए ने कैप्चर नहीं किया उसको, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद में अगर आपने ज्यादा राउंड काट दिया, एन टी ए ने एक्सेप्ट नहीं किया, उसका कुछ भी response कैप्चर नहीं किया, तो उस कंडीशन में आप ओ एम आर को भी चैलेंज कर सकते हैं। तो आप एक बार ओ एम आर को देख लें, जैसे एक सौ बानवे क्वेश्चन है, एक सौ बानवे का मैंने फोर किया है, तो एन टी ए यहाँ इसका फोर ही response लेगा, एक सौ बानवे का फोर ही response लिया है उन्होंने। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर कि वो जो फोर है यहाँ पर भी फोर ही कैप्चर किया है। अगर आपको कहीं ऐसा लग रहा है कि मैंने ओ एम आर में ये भरा है और एन टी ए ने गलत response ले लिया, तो आप यहाँ पूरा tally कर लें, यहाँ पूरा tally कर लें। वैसे आपको सारा सब कुछ वही मिलेगा जो आपने फिल किया है, सही से फिल किया है। तो अगर कहीं कोई मिस्टेक हो गई आपसे, जैसे आधा राउंड फिल किया, एन टी ए ने नहीं लिया, तो उसको आप चैलेंज कर दें ओ एम आर को। तो इस प्रकार से आप चैलेंज कर सकते हैं जिस क्वेश्चन को चैलेंज करना है। जैसे कि मान लो एक सौ बानवे का फोर आंसर लिया है और आप सोच रहे हैं कि नहीं फोर गल, गलत कर दिया, ये थ्री होना चाहिए, इसका थ्री लेना चाहिए था, आपने मान लो थ्री पर किया होता, तो अगर फोर गलती से यहाँ ले लिया, थ्री पर आपने किया होता तो आप इस पे थ्री पर चैलेंज कर सकते थे। या फिर ऐसा है कि जैसे मान लो इनमें जैसे दो सौ क्वेश्चन है, ये दो सौ जो लास्ट क्वेश्चन है इसमें आपने कुछ भी नहीं किया, एन टी ए ने कुछ भी नहीं किया, लेकिन आपने फोर आंसर है इसका और फोर पर थोड़ा सा अगर यहाँ कर दिया आपने, टिक कर दिया और कैप्चर नहीं लिया, तो इसको आप चैलेंज कर सकते हैं। और यहाँ चूज फाइल में पूरा लिख भी सकते हैं कि इस कारण से ये चैलेंज कर रहा हूं मैं, आ, मैंने थोड़ा सा इसमें राउंड किया था, पूरा नहीं हुआ है करके आप ये ऐसा लिख सकते हैं इसमें। तो आप इसको चेक कर सकते हैं। साथ में इनका प्रिंट भी ले लें। इसकी जो डेट है थर्टी फर्स्ट मई है, उसके बाद आपको ये नहीं मिलना है। फिर फिर बाद में किसी स्टूडेंट की ये शिकायत होती है कि मेरे रिजल्ट में ऐसा हो गया, ओ एम आर में ऐसा था, ऐसा दिखाया था, तो इसका आप पहले प्रूफ का पेमेंट प्रिंट ले लें पूरा का पूरा, फिर बाद में आपका रिजल्ट आने के बाद में ये तो सारा मिलेगा नहीं, तो ये इसका आप प्रिंट ले लें। तो इस प्रकार से आप ओ एम आर भी चैलेंज कर सकते हैं और आंसर की भी चैलेंज कर सकते हैं। मैंने आपको पूरा बता दिया है और आप चेक भी कर सकते हैं कि कैसे आपका स्कोर कितना आ रहा है। तो ये सारा का सारा मैंने आपको समझा दिया है। आपके पास दोनों ऑप्शन है, आपकी आंसर की भी है। उस आंसर की को आप ज्यादा नहीं जानते इसके बारे में, कंप्यूटर के बारे में, तो आप पेपर पर लिख लो। आपकी जो आंसर की दे रखी है, ये जो आपकी आंसर की दे रखी है, ये चैलेंज आंसर की पर आप क्लिक करेंगे तो ये पूरी की पूरी आपकी आंसर की दे रखी है। यहाँ पर ये पूरी की पूरी आंसर की है, चैलेंज पर क्लिक करेंगे, फर्स्ट का दो नंबर है, second का चार नंबर है, ये आंसर की है। आप इसको पेपर पर लिख लो, सिंपली सी बात है, अगर ज्यादा नहीं जानते हैं तो। और आपने क्या जवाब दिया है ये उसमें ओ एम आर पर, यहां चैलेंज ओ एम आर पर क्लिक करेंगे तो आपने क्या response दिया है यहां आपको मिल जाएगा, रिकॉर्ड response में मिल जाएगा कि आपने ये इसका रिप्लाई दिया है। यहां पर रिकॉर्ड रेफरेंस में आपको मिल जाएगा कि एन टी ए ने ये रिकॉर्ड किया है, फर्स्ट का दो नंबर रिकॉर्ड किया है, तो इनको आप पेपर पर लिख लो। तो इससे आप ऐसे मिलान कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं। तो इसकी जो लास्ट डेट है चैलेंज की वो बहुत ही लिमिटेड टाइम है, हर समय ही लिमिटेड टाइम होता है, तीन दिन का टाइम होता है, तीन दिन का टाइम अभी दिया गया है। आज से शुरू है thirty first May twenty four तक, रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप चैलेंज कर सकते हैं ओ एम आर को और आंसर की को। किसी भी आंसर को टू हंड्रेड रुपीज लगेगा आपका, पर आंसर लगेगा, कितने भी आंसर चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद ओ एम आर का भी टू हंड्रेड है जो नॉन रिफंडेबल है, और आप थर्टी फर्स्ट मई तक चैलेंज कर सकते हैं इसकी आंसर की को। तो ये जानकारी थी। इसके बाद जैसे ही आप चैलेंज कर देंगे, मैंने बोला आंसर की का जो जितने चैलेंज आते हैं एन टी ए की जो रिव्यू टीम है इसको एक बार चेक करेगी, फिर फाइनल आंसर की जारी करेगी और फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग रिजल्ट तैयार हो जाएगा।
अगर आपका O M R में कुछ गड़बड़ है मान लिया जाता है तो वो O M R में आपका जो response कैप्चर है वो एडिट करके फिर उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट तैयार कर लिया जाएगा। तो ये जानकारी थी O M R के बारे में। अब आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, क्योंकि अभी रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट आते ही counseling शुरू हो जाएगी। इस बार ज्यादा लेट नहीं होना है, counseling शुरू हो जाएगी। तो counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमने तीन बुक पब्लिश कर रखी है। ऑल इंडिया की बुक भी है, स्टेट की बुक भी है, ayush वेटनरी की है, जिसमें हम चॉइस लिस्ट भी दे रखी है, हमने कैसे आपको चॉइस फिल करनी है, कौन सी कॉलेज की कितनी fees है, प्रीवियस ईयर में कितनी कट ऑफ रही थी, इस बार टेन से फिफ्टीन मार्क्स अगर कॉलेज में जोड़ेंगे तो आपको कौन सी कॉलेज मिल रही है पिछले अकॉर्डिंग, सेंट्रल पूल कोटा के बारे में जानकारी दे रखी है, counseling प्रोसेस क्या है, स्टेट में हर एक स्टेट के बारे में जानकारी दे रखी है, ट्यूशन fees, कट ऑफ वगैरह, हर एक स्टेट का अलग अलग प्रोसीजर है उसके बारे में जानकारी दे रखी है, आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, स्टेट में क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। ऐसे ही ayush वेटनरी के बारे में जानकारी दे रखी है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं, मोर पर क्लिक करेंगे, तीनों बुक्स का यहाँ पर लिंक है, या फिर हमारी website Chopra education dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, जो मोबाइल नंबर देंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं, लेकिन हमारी पेड सर्विसेज लिमिटेड होती हैं। पिछली बार भी हमने रिजल्ट के बाद बता दिया था कि अब हम पेड सर्विस नहीं दे सकते हैं, तो आप ये जानकारी ले सकते हैं। वेबसाइट पर जिस बुक पर आप क्लिक करेंगे डाउनलोड पेज पर पहुंच जाएंगे। तो ये जानकारी थी answer key चैलेंज के बारे में और O M R challenge के बारे में। ये एक बेसिक जानकारी है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट को इसके बारे में पता नहीं होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपने इसको बारीकी से देखना है। मैंने आपको समझा दिया है स्टेप बाय स्टेप, उसी प्रकार से आपने करना है। इसका प्रिंट ले लेना है, फ्यूचर के लिए आपका रिजल्ट इसी के अकॉर्डिंग ही आएगा। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।